हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं अपना फिजिक्स का Electricity चैप्टर और उसमें आज हम टॉपिक करने जा रहे हैं combination of resistors. तो स्टूडेंट्स, मैं चाहता हूं कि आप अभी यहीं पे ही वीडियो पॉज कर ले स्टूडेंट्स और आप पहले अपने NCERT को एक बार गो थ्रू कर ले स्टूडेंट्स। मैं ये मानता हूँ स्टूडेंट्स कि ये बहुत ही एक बेसिक टॉपिक है और इसमें बेसिकली थ्योरी कुछ ज़्यादा है नहीं, आपको कुछ फॉर्मूलाज देखने हैं जो कि आप ऑब्जर्व करके भी याद आपको हो जाएंगे और इसमें बेसिकली उनको याद करने के लिए आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। तो आज हम लेके आए हैं कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट और कुछ चैलेंजिंग और कुछ आसान combination of resistors के ऊपर क्वेश्चंस। तो स्टूडेंट्स चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट्स अब हम कुछ क्वेश्चंस करने जा रहे हैं और मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपने ये चैप्टर थॉरली एक बार कर लिया होगा और ये वाला पार्ट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब आप फिगर को इस क्वेश्चन के ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स। तो ये आ जाता है आपका क्वेश्चन नंबर वन, आज का पहला क्वेश्चन। तो फिर आप फिगर को ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे तो आपका एक R one resistor one two ohms का है और रेजिस्टर टू भी आपका टू ओम्स का इधर लगा हुआ है और इधर आपकी एक Battery है एट वोल्ट्स की, इधर आपका Ammeter है दैट इज़ ए वन और इधर आपका एक Ammeter है ए टू और इधर आपका एक रेजिस्टर है फोर Ohm. डरिए मत स्टूडेंट्स, ये इतना आसान क्वेश्चन है और मैं आपको इतना डिटेल स्टेप्स में लिखवाऊंगा कि आपके इसमें बोर्ड्स में कोई आधा नंबर भी नहीं काट पाएगा। तो स्टूडेंट्स अब आपको इस क्वेश्चन में दिया क्या हुआ है, find the reading of A one and A two. आपको ए वन के थ्रू Current और ए टू के थ्रू Current फाइंड करना है। तो ये सिंबल आप जानते ही होंगे स्टूडेंट्स, ये होता है Ammeter का सिंबल और वो मेजर करता है Current दैट इज आई। तो बेसिकली आपको आई वन और आई टू निकालना है स्टूडेंट्स। फिर उसमें अगला पार्ट दिया हुआ है also find the voltage drop across each resistor. तो हम इसे मान लेते हैं वी वन, वी टू और वी थ्री। आपको कितनी कितनी Voltage हर रेजिस्टर को मिलेगी वो भी फाइंड आउट करनी है स्टूडेंट्स। देखिए स्टूडेंट्स, देखने में लगता है कि काफ़ी लंबा क्वेश्चन है, हाँ है, और ये आपको जो है अगर आप इसे कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से करें तो ये आपका थर्टी सेकेंड्स या वन मिनट से ही पहले सॉल्व हो सकता है। लेकिन अगर आपको बोर्ड में आता है तो आ-, ये आपको short short as a five marker question आएगा। तो इस आसान से क्वेश्चन, थोड़ा से लेंदी से क्वेश्चन और थोड़े से न्यूमेरिकल प्रॉब्लम से आपके बोर्ड के फाइव मार्क्स पक्के हो जाएंगे स्टूडेंट्स। तो देखते हैं अब इसे सॉल्व कैसे करेंगे। मैं एडवाइस करूंगा आप यहीं पे वीडियो पॉज कीजिए, मैं तब तक वेट कर रहा हूं और फिर हम इसका सॉल्यूशन देखते हैं स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स हमें क्वेश्चन में ऐसा Circuit Diagram गिवन था। अब हमने इसको अपनी कन्वीनियंस के लिए, आप खुद ही कॉमन सेंस लगा के देखिए क्या हम इसे ऐसे नहीं ड्रॉ कर सकते। एक एट वोल्ट की Battery, उसके साथ आपका जो है एक फोर Ohm का रेजिस्टर जिसके साथ ए टू Ammeter टू कनेक्टेड है, और एक जो है टू Ohm और टू Ohm की दो रेजिस्टेंसेस जो कि आपको इस डायग्राम में भी दिख रही है स्टूडेंट्स, और उसके पैरेलल में एक 4 Ohm का, और इसमें भी ऐसे ही गिवन है स्टूडेंट्स। अब अभी के लिए आप A1 और A2 को निग्लेक्ट कर सकते हैं स्टूडेंट्स। क्यों? वैसे असली Circuit Diagram में आपने नहीं करना है, बट आप ये ऑब्जर्व करिए जो कि I1 इधर आएगा वही इधर आएगा, वही इधर जाएगा और वही इस A2 में भी जाएगा और वही उसकी रीडिंग भी होएगी स्टूडेंट्स। और वही सेम I जो है वो इसमें भी जाएगा, इसमें भी जाएगा और वो भी रीडिंग इसी की होगी स्टूडेंट्स। तो अभी के लिए जो आपकी रजिस्टर के थ्रू आपका Current आएगा वही आपका इन एमीटर्स की भी रीडिंग्स आएगी स्टूडेंट्स। तो अभी के लिए आप इसे डायग्राम में छोड़ भी सकते हैं ताकि आपके डायग्राम की कॉम्प्लेक्सिटी आसान हो जाए स्टूडेंट्स। तो अब आप इसे ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स, इस वाले Circuit Diagram को आप एक बार ऑब्जर्व करिए खुद से। एक 8 वोल्ट की Battery, उसके साथ एक सीरीज़ में 2 Ohm और 2 Ohm के रजिस्टर और पैरेलल में 4 Ohm का रजिस्टर। तो पहले तो आपको दिख रहा है कि हम जो भी चीज़ आपको सामने सामने दिख रही हो, ये तो लड्डू है, फिर तो आप इस पहले लड्डू को खा लीजिए। R1 और R2 इन दोनों को आप सम कर देंगे तो आपका R1 R2 equivalent resistance इस वाले पोर्शन की निकल जाएगी। एंड that क्योंकि ये सीरीज़ में है तो इसलिए आप लिखेंगे R1 and R2 are in series, so we add the resistances and R12 comes 4 Ohm students. तो होपफुली आपने इतना नोट कर लिया होगा और आपका भी आंसर यही आया होगा। अब ये तो आ गया आपका इसमें। तो अब इस Circuit Diagram को हमें और भी ज़्यादा आसान बनाने की ज़रूरत है स्टूडेंट्स। तो अब देखते हैं इसको हम और आसान कैसे बना सकते हैं। अब आप इसको फिर से रीड्रॉ करिए स्टूडेंट्स Circuit Diagram को। तो स्टूडेंट्स जब आपने रीड्रॉ किया तो आपको पता है कि एक 8 वोल्ट की Battery है, उसके साथ आर फोर Ohm का एक रजिस्टर कनेक्टेड है आर थ्री, और आर वन टू आपने इक्विवेलेंट Resistance कनेक्ट कर दिए, तो उन दो resistors की जगह आपने एक रजिस्टर बना दिया है स्टूडेंट्स। तो ये बताइए आप कि हम ऐसा क्यों नहीं कर सकते? कर सकते हैं ना स्टूडेंट्स। तो बस ऐसे ही आप कर दिया आपने। तो अब देखते हैं इस सर्किट में हम क्या कर सकते हैं स्टूडेंट्स। तो इस सर्किट में आपकी एक ऑब्जर्वेशन होनी चाहिए स्टूडेंट्स कि इसमें जो है ये और ये रजिस्टर पैरेलल में है, तो बिल्कुल सही जाना आपने। अब इन दोनों को भी ज़रा एक कर देते हैं, इनकी भी इक्विवेलेंट Resistance निकाल देते हैं। तो स्टूडेंट्स ये मैंने आपको पूरी कैलकुलेशंस भी प्रोवाइड की है। अभी मैं आपको सिर्फ बता देता हूँ, इसका आंसर जो आएगा आपको 2 Ohm आएगा। वैसे ये आप पूरी कैलकुलेशंस भी कर सकते हैं। वैसे कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक भी बताना चाहूँगा। मान लीजिए आपकी एक 2 Ohm का एक रजिस्टर है, ठीक है, जो कि आपके साथ एक और Resistance 2 Ohm के साथ कनेक्टेड है, और ये अंडरस्टूड है कि ये किसी Battery सोर्स के साथ कनेक्टेड है। तो इसकी एक शॉर्ट ट्रिक भी होती है स्टूडेंट्स कि अगर ये दोनों की रेटिंग सेम है, मतलब ये भी 2 Ohm का रजिस्टर है, रेटिंग के बारे में हम बाद में पढ़ेंगे, और ये भी 2 Ohm का रजिस्टर है, तो इनकी आर इक्विवेलेंट जो होएगी वो एक रजिस्टर का 2 Ohm upon N, that is number of resistors हो जाएगी स्टूडेंट्स। तो अब आर इक्विवेलेंट जो होएगी आपकी 2 बाय नंबर ऑफ resistors 2, तो इससे आपका एक ही फॉर्मूला से आपका आंसर आ गया स्टूडेंट्स। अब आप इसे रीचेक भी कर सकते हैं, तो आप इससे देखेंगे टू बाई टू आपका वन आएगा। तो अब इसी में अगर आप पुट करते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, तो इससे भी आपका आंसर यही आता। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, तो इससे भी आपकी मैं आपकी वैल्यू पुट करके दिखाता हूँ। आपका एक फोर Ohm का रजिस्टर है और एक उससे पैरेलल में ही कनेक्टेड है फोर Ohm का। तो अब इनकी वैल्यू सेम है, तो हम डायरेक्ट फॉर्मूला में पुट करते हैं कि R equivalent is equals to R by N. तो Resistance एक की है फोर और नंबर है टू, तो इसका आर है मेरे अकॉर्डिंग इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग टू। तो अब हम देख लेते हैं क्या यही आ रहा है। हाँ, इस लंबी चौड़ी कैलकुलेशन से भी आपका यही आ रहा है स्टूडेंट्स। तो आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स अब आप इसमें V equals to I R के फॉर्मूला से I one की वैल्यू आप निकाल सकते हैं स्टूडेंट्स। होपफुली आपको ये समझ में आ गया होगा। और इससे आपकी जो वैल्यू है वो आई की जो आपकी टू एम्पियर्स आई होगी स्टूडेंट्स, जिसकी वजह से आपके रजिस्टर वन में भी Current जो है वो टू एम्पियर्स फ्लो होगा, रजिस्टर टू में भी टू एम्पियर्स और Ammeter वन की भी रीडिंग आपकी टू एम्पियर्स ही आएगी स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स आपका Ammeter वन और Ammeter टू की रीडिंग तो सेम ही आनी है, फिर भी मैं आपको प्रूव करके दिखा देता हूँ। आप इसमें V equals to I R में फॉर्मूला में पुट कीजिए। आपका V है एट वोल्ट्स और Resistance जो थी आपकी वो फोर ओम्स थी, तो आप में इसमें भी आपकी I की वैल्यू आ जाएगी टू एम्पियर स्टूडेंट्स। तो फिर अब जब R three current through R three आप देखेंगे तो वो भी टू एम्पियर्स ही आएगा स्टूडेंट्स, और Ammeter टू की भी इसकी वजह से रीडिंग टू एम्पियर्स ही आएगी। तो अब हम देख लेते हैं इनके Voltage. तो Voltage जो है वो V equals to I R के फॉर्मूला से आप निकाल सकते हैं। जैसे वी वन जो है उसमें रजिस्टर में टू एम्पियर्स का Current है और टू ओम्स की Resistance है, तो फोर वोल्ट्स। वी टू जो है उसमें टू एम्पियर्स का Current है और टू ओम्स की Resistance है, तो फोर वोल्ट्स। और वी थ्री जो है उसमें Resistance फोर ओम्स की है और Current टू एम्पियर्स है, तो एट वोल्ट्स आ जाएगा इसका। तो स्टूडेंट्स ये आपका देखिए कितना आसानी से, थोड़ा सा आप मैंने आपको डिटेल में सॉल्व कराया, आप इसे शॉर्ट भी कर सकते हैं। मुझे बस आप सबको एक बार एक्सप्लेन करना था, इसलिए मुझे थोड़ा डिटेल में कराना पड़ा स्टूडेंट्स। बाकी आप अपने एग्जाम में शॉर्ट करके भी इसे कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये आ जाता है आपका अगला question, find the equivalent resistance and current flowing in the circuit. तो अब आपको इसमें इक्विवेलेंट Resistance फाइंड करनी है। ये देखने में जितना आपको बड़ा लग रहा है ये उतना बड़ा है नहीं, ये इनफैक्ट पिछले क्वेश्चन से भी बहुत ज़्यादा आसान है। आप एक बार जैसे जैसे एक बार Resistance को ऑब्जर्व करते जाएंगे तो आपको पता चलता जाएगा कि कितना एक आसान क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। तो अब आप बस मेरे साथ बने रहिए, मैं आपको, आप एक बार पॉज कीजिए अगर आपको खुद से ट्राई करना है, और अगर आपको कोई भी आइडिया नहीं लग रहा है तो फिर मैं इसका सॉल्यूशन एक बार आपको दिखाता हूँ।
तो स्टूडेंट्स होपफुली काफ़ी बच्चों का हो गया होगा और जिनका नहीं हुआ कोई बात नहीं, डरने की बात नहीं है। आप ये पहली बार कर रहे हैं तो फिर मैं अब इसका आपको इतने अच्छे से समझाऊंगा, अगली बार आपसे कोई इससे भी डबल आपको चार पांच Resistors भी और जोड़ देगा हर जगह पे, तो आपको कोई डरने की टेंशन की बात आपके लिए नहीं रहेगी स्टूडेंट्स, क्योंकि आपको पहले ही आपने ऐसे क्वेश्चन एक्सपीरियंस किया होगा स्टूडेंट्स। तो देखते हैं अब इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स हम एक एक रेजिस्टर को हटा के, एक एक रेजिस्टर को कंबाइन करके फिर हम धीरे धीरे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो आप पहले इस फिगर में ध्यान से एक बार ऑब्जर्व कीजिए कि आपको दिख नहीं रहे कि ये पॉइंट जो आपका ये पॉइंट है एग्जैक्टली और ये पॉइंट है, ये इससे दो Resistors कनेक्टेड है तो ये पैरेलल में हो जाएंगे। ऐसी केस में इस पॉइंट और इस पॉइंट में आपके दो Resistors कनेक्टेड हैं और इस पॉइंट और इस पॉइंट में भी दो Resistance कनेक्टेड है, तो आपको सिंपली जो है तीन पैरेलल कनेक्शंस तो मिल ही रहे, आर वन और are to, are three और आर फोर और आर फाइव और आर सिक्स। तो जिस फॉर्मूला से मैंने आपको बताया आर बाई एन, उससे आप इन तीनों के रेजिस्टेंसेस की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं स्टूडेंट्स। तो आपका आर वन टू आ जाएगा three M, three ohms, R three four three ohms और आर फाइव सिक्स आ जाएगा सिक्स ओम्स। तो आप जैसे आप देख भी सकते हैं स्टूडेंट्स, इसमें सिक्स बाई टू हो जाएगा क्योंकि नंबर टू है, और इसमें सिक्स बाई टू और इसमें ट्वेल्व बाई टू। आप ऐसे ओरल कैलकुलेशंस भी कर सकते हैं स्टूडेंट्स। उसके बाद आपका ये हो गया। अब हम इनको कंबाइन भी कर दिया हमने। अब हम एक बार नया सर्किट बनाते हैं वरना कंफ्यूजन हो जाएगी काफ़ी। तो आर वन टू हमारा आ गया three ohms, R three four को हमने ज्वाइन कर दिया तो वो भी आ गया थ्री ओम्स, और आर फाइव सिक्स को हमने ज्वाइन किया तो वो आया सिक्स ओम्स। तो अब आपका जो है वो ऐसा सा कुछ आपका सर्किट दिखेगा स्टूडेंट्स। कितना सिंपल नहीं हो गया। अब तो मतलब आधे बच्चों का तो आंसर ओरली निकल भी गया होगा, मैं बता सकता हूँ आपको गारंटी से। अब ये देखिए आपका ये थ्री और थ्री Ohm जो है, अब ये एक ही वायर से कनेक्टेड है, तो ये आपका आ जाता है सीरीज कनेक्शन। तो आप इन दोनों के रेजिस्टेंसेस को ऐड कर देंगे स्टूडेंट्स। तो आप जब इन दोनों को ऐड कर देंगे स्टूडेंट्स तो आपका आ जाएगा आर वन टू थ्री फोर, क्योंकि इसमें one resistor, two resistor, three resistor और फोर रेजिस्टर की इक्विवेलेंट निकाली है, वो आपके आ जाएगी three plus three is equals to six ohms. तो इस रिजल्ट को आप याद रखिएगा students, R one two three four आपकी आ गई सिक्स ओम्स। और स्टूडेंट्स अब हम इसको जब रीड्रॉ करेंगे तो आप इसे देखें, मैं आपके यहीं पे रीड्रॉ कर रहा हूँ, आप ध्यान से देखिएगा एक सेकेंड स्टूडेंट्स। हाँ तो स्टूडेंट्स जब हम इसे रीड्रॉ करेंगे ये कुछ ऐसा दिखेगा कि आपकी एक Battery कनेक्टेड है, साथ ही आपका एक सिक्स Ohm का Resistance कनेक्टेड है, जो कि ये दिखाया हुआ है स्टूडेंट्स। साथ ही इनका थ्री प्लस थ्री का एक और सिक्स Ohm का Resistance आपके इसके साथ कनेक्ट हो गया। तो मैं अभी आपको सॉल्यूशन नहीं दिखाऊंगा, मैं आपको ओरल कैलकुलेशन करके दिखाऊंगा कि आप कैसे कर सकते हैं स्टूडेंट्स। तो आपको इनिशियल में इसकी आपकी वैल्यू भी आपको गिवन थी कि ये फोर वोल्ट्स की Battery है स्टूडेंट्स। तो फिर अब आप देखेंगे कि आर बाई एन का मैंने आपको फॉर्मूला इक्विवेलेंट Resistance का in case of same resistors का बताया था, तो आप इसमें ही कर देंगे। और फिर आपकी जो इक्विवेलेंट Resistance है स्टूडेंट्स वो आपकी आ जाएगी, सही सोचा आपने, V equals to I R के फॉर्मूला से आपकी इक्विवेलेंट Resistance आ जाएगी आपकी थ्री ओम्स। फिर E equals to I R के फॉर्मूला से आपकी V जो आपकी Voltage गिवन है वो V equals to I R आपने ये देखा, V Voltage गिवन है फोर और Current गिवन है आपको, आपको फाइंड करना है बेसिकली, और Resistance आपको गिवन है वो आपके आगे थ्री, तो आपका जो आई है वो आपका बेसिकली आ जाएगा फोर बाई थ्री। तो आप देखेंगे स्टूडेंट्स कितनी आसानी से हमने इसका सॉल्यूशन निकाल लिया स्टूडेंट्स, और ये भी आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। फिर भी स्टूडेंट्स अगर आपको कोई कंफ्यूजन हो तो मैंने आपको सॉल्यूशन दे दिया, आप इसे एक बार फिर से भी ऑब्जर्व कर सकते हैं और अपना आंसर मैच कर सकते हैं अगर आपको समझ में नहीं आया। तो चलिए अब हम क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स जल्दी से आप इस क्वेश्चन को भी एक बार ऑब्जर्व कर ले स्टूडेंट्स, ये बहुत ही एक आसान सा क्वेश्चन और फिर इसमें भी आपको Current फ्लोइंग निकालना है, और जब Current फ्लोइंग निकालना है और ऐसे आपको बड़े से काफ़ी से Resistors का आ जाए तो आपके दिमाग में पहली चीज़ यही आनी चाहिए कि इसमें आपको पहले तो combination of resistors, अ, को, को अप्लाई करके आपको पहले इस सर्किट की इक्विवेलेंट Resistance को फाइंड करना है और फिर V equals to I R के फॉर्मूला में लगा के आपको उसका Current भी मिल जाएगा, जो कि सिक्स वोल्ट्स आपको जैसे Voltage गिवन है इससे आपकी Resistance आ जाएगी और फिर आप V by are का फॉर्मूला लगा के आई को आप फाइंड कर सकते हैं स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स इसमें मैं आपके साथ एक नया कॉन्सेप्ट शेयर करना चाहूँगा जो कि आप ऑनलाइन डिटेल में और भी देख सकते हैं स्टूडेंट्स। बाकी अगर आप रिक्वेस्ट करेंगे तो मैं इसके ऊपर एक और भी वीडियो बना सकता हूँ। अभी फ़िलहाल के मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि अगर आपके पास कोई रेजिस्टर ऐसे कनेक्टेड है दो पॉइंट से और बीच में एक और रेजिस्टर है, इधर मान लीजिए आपका वन Ohm का है, या फिर जैसे क्वेश्चन में गिवन है आपके इस फॉर्म में two ohm, two ohm, two ohm और टू Ohm, और इधर बीच में गिवन है फोर Ohm. तो स्टूडेंट्स ऐसे केस में जो है आप कैसे सॉल्व करेंगे, आप पहले खुद सोचिए। आप में से कुछ कुछ को पता होएगा, लेकिन बाकियों को मैं बता दूं कि आपका ना ही ये सीरीज से सॉल्व हो सकता है और ना ही पैरेलल से। तो इसमें जो आपका आता है एक और कंसेप्ट आ जाता है, and that is Wheatstone's bridge. Wheatstone's bridge में क्या होता है कि आपका अगर ये टॉप टू ब्रांचेस और बॉटम टू ब्रांचेस इन दोनों का अगर आपका रेशियो सेम है तो आपका जो मिडल वाला रजिस्टर है आप उसे हटा सकते हैं स्टूडेंट्स, यानी कि ये जो रजिस्टर है पिक्चर में से ही हट जाएगा और बाकी आपके ऐसे चार रजिस्टर रह जाएंगे, सीरीज, सीरीज और फिर इनका पैरेलल स्टूडेंट्स। जैसे कि आप देख सकते हैं अगर R one by R two is equals to, अगर हम इसे आर वन मान ले, इसे are to मान ले, इसे आर थ्री मान ले और इसे आर फोर मान ले, तो R one by R two is equals to R three by R four अगर होता है तो ये हट जाएगा। तो स्टूडेंट्स अगर आप इसे ध्यान से देखें स्टूडेंट्स तो इसमें यही केस बन रहा है। तो इसमें से बीच में से जो है आपका फोर Ohm का रजिस्टर हट जाएगा स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स जैसे कि मैंने आपको बताया आप वो फोर Ohm की Resistance बीच में से रिमूव कर देंगे। तो फिर आप देखिए आपने जब Circuit Diagram को उसके बाद रीड्रॉ किया तो आपके पास कुछ ऐसा सा Circuit Diagram आता है स्टूडेंट्स। अब आप इसमें ध्यान से ऑब्जर्व करिए, ये टू Ohm और ये टू Ohm वाले Resistors क्या सीरीज में नहीं है, तो आप इन्हें ज्वाइन कर देंगे। Two plus two, two plus two four हो गया। तो अब फिर से आप सर्किट अगला फिर से ड्रॉ करते हैं। स्टूडेंट्स मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट करना चाहूँगा combination of resistors में कि हर जब भी आप प्लस या फिर कोई नया Resistors को ज्वाइन करते हैं तो आप एक नया डायग्राम फिर से बना लें। स्टूडेंट्स हार्डली फाइव या टेन सेकेंड्स भी नहीं लगते अगला डायग्राम बनाने में, लेकिन इससे आपका क्वेश्चन काफ़ी जल्दी सॉल्व हो जाता है। और फिर आप देख सकते हैं फोर और फोर Ohm जो है वो आपके पैरेलल में कनेक्टेड है, तो आप इन दोनों को जो है आप पैरेलल का आर बाई एन का फॉर्मूला लगाएंगे, जिससे मैंने आपको बताया था आर बाई एन, तो ये हो गया फोर बाई टू आपका, तो ये आपकी इक्विवेलेंट Resistance आ जाएगी टू Ohm. तो जब आप टू Ohm का लगा देंगे तो स्टूडेंट्स ध्यान से देखिए, ये थोड़ा सा आपको दो तीन स्टेप्स में क्वेश्चन आपको समझना पड़ेगा, बाकी ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है और ये बहुत ही स्कोरिंग क्वेश्चन भी आपके स्पेशली NTSE जैसे कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये टू Ohm, ये टू Ohm और ये टू Ohm, ये, ये दो टू Ohm पहले ही थे और इन दोनों का इक्विवेलेंट भी टू Ohm आ गया। तो अब जो है इन तीनों की जो इक्विवेलेंट Resistance है वो आपकी आ जाएगी two plus two plus two and that is six ohm. तो स्टूडेंट्स होपफुली आपने इतना कर लिया होगा। तो अब आप देखिए, आपको अब फिर से हम देखते हैं आपको फाइंड क्या करना था स्टूडेंट्स इसमें। तो आपको फाइंड करना है टोटल Current. तो अब स्टूडेंट्स इसकी फिर से फिगर बनाएं। मैं रिपीट करूंगा स्टूडेंट्स, इन क्वेश्चंस में फिगर बनाना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो अब आपकी फिगर कुछ ऐसी बनेगी कि इधर सिक्स ओम्स और इधर सिक्स वोल्ट्स। तो आपका जो होता है ये आर है, तो आई जो आएगा आपका वो six by six one ampere के इक्वल आया होगा। काफ़ी सारे बच्चों का यही आंसर आया होगा और जिनका नहीं आया होपफुली उन्हें हंड्रेड परसेंट बच्चों को समझ में आ गया होगा। बाकी अगर आप लोगों को व्हीटस्टोन्स ब्रिज वाले स्टेप में कोई प्रॉब्लम है तो चिंता मत करिए, अगर मुझे उसके लिए रिक्वेस्ट आएंगी तो मैं उसके ऊपर भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा स्टूडेंट्स।
तो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में Time कंस्ट्रेंट की वजह से हम इतना ही कवर करेंगे और फिर होपफुली जितना मैंने आपको कराया वो सारा आपको समझ में आ गया होगा और combination of resistors के टॉपिक्स के ऊपर क्वेश्चंस अब आपके टिप्स पे होंगे। ये कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपके उप-, आपके लेवल पे इससे ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चंस आपके नहीं आते हैं स्टूडेंट्स। तो अगर आप इतने क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेंगे तो समझ लीजिए कि आपका कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से combination of resistors topic cover हो गया। और स्टूडेंट्स के लिए ये टॉपिक, आपको एक अमेजिंग बात बताऊँ, ये उनके लिए एक बहुत ही मुश्किल टॉपिक लगता है उन्हें, लेकिन अब आपने देखा आपको कितना ही आसान लग रहा होगा। तो थैंक यू स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम बस इतना ही करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना चैनल को, ताकि आगे आने वाली वीडियोस भी आपको मिलते रहे। तो bye students, thanks a lot.